तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग 10th class के उर्दू का जो चैप्टर नंबर 3 है जिसका नाम है Farar, इस चैप्टर का टोटल सोल्यूशन करने वाले हैं। यानी कि इस चैप्टर के सारे ऑब्जेक्टिव और सारे Subjective क्वेश्चन का आंसर आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को कंप्लीट करा देने वाली हूँ। हालांकि इस चैप्टर को मैं आप लोग को ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ इसके पहले वाले वीडियो में। अगर आप लोग चैप्टर नहीं पढ़े हैं तो ज़रूर पढ़ लीजिएगा, क्योंकि चैप्टर पढ़े रहेंगे तो सारे क्वेश्चन का आंसर आप लोग खुद से दे पाएंगे। ठीक है, तो इसके पहले वाले वीडियो में ही बहुत ही अच्छे तरीके से ये Farar नाम का चैप्टर पढ़ाई थी, बहुत ही अच्छा कहानी है, पढ़ लीजिएगा। ठीक है, और तब ये सारे क्वेश्चन को करेंगे तो सारा क्वेश्चन माइंड में फिट होते चला जाएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। But before begin the video let me remind you that if you are new here on my channel please don't forget to subscribe and hit the bell icon. फटाफट सब्सक्राइब कर लिया अगर आप लोग चैनल पर नए आए हुए तो। उससे होगा ये कि मेरी रोज आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। वीडियो को शेयर भी कर देना है और लाइक भी कर देना है। So without any delay let's go to start. मेरे आंसर बताने से पहले खुद से आंसर देने की कोशिश कीजिएगा। सबसे पहला सवाल आपकी स्क्रीन पर ऑलरेडी आ चुका है कि डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन का कौन सा अफसाना आपके निसाब में शामिल है। लो, इसका तो सही आंसर हो जाएगा Farar, यानी कि Farar नाम का चैप्टर ही है, अफसाना ही है, और इसके राइटर कौन है? डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन। ये तो एकदम हलवा क्वेश्चन है और चैप्टर पढ़े होंगे तो इसका आंसर आप लोग को पता होगा। आगे बढ़ते हैं, डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन की पैदाइश कब हुई बताइए। तो डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन की पैदाइश हुई थी 1910, 10 जुलाई 1910 को हुई थी। ये हो गया आप लोगों का आंसर। डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन का इंतकाल कब हुआ? तो 2002। डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन की पैदाइश किस शहर में हुई? तो पटना में हुई थी। सारे क्वेश्चन का आंसर आप लोग खुद से ही दे पाएंगे, I hope, मुझे लगता है कि, क्योंकि सारा जो है ना हर एक एक पॉइंट में आप लोग को इसके पहले वाले वीडियो जब चैप्टर पढ़ा रही थी तो हर एक पॉइंट बता चुकी हूँ। देखिए 5 नंबर सवाल कि Farar किसका अफसाना है? तो डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन का अफसाना है। डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन के वालिद का नाम तो सैयद मोहम्मद रशीद। और डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन किस मौजू पर महारत रखते थे? तो नफ्सियात, इनका ख़ास मैदान नफ्सियात यानी कि साइकोलॉजी था। नफ्सियाती ज़ाविये के मुसन्निफ़ हैं डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन। नफ्सियाती ज़ाविये किसके द्वारा लिखा गया है? डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन। अब यहाँ से स्टार्ट हो रहा है मुख्तसर तरीन सवालात यानी कि अति लघु उत्तरीय प्रश्न यानी कि very short type question. Doctor Mohammad Mohsin की पैदाइश किस शहर में हुई? तो पटना के अजीमाबाद में। डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन की तारीख़ पैदाइश ज-, 10 जुलाई 1910, यहाँ पर 80 हो गया, 10 रहेगा। ज़ेर निसाब अफसानों में डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन का कौन सा अफसाना ज़ेर कौन सा अफसाना है? तो ज़ेर निसाब अफसानों में Farar नाम का जो अफसाना है ये डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन का अफसाना है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन कि डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन के वालिद का नाम बताइए। सैयद मोहम्मद रशीद। डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन किस मौजू पर महारत रखते थे? तो नफ्सियात यानी कि साइक्लो, साइकोलॉजी। तो अब यहाँ से स्टार्ट हो रहा है मुख्तसर सवालात यानी कि शॉर्ट टाइप क्वेश्चन, लघु उत्तरीय प्रश्न। सबसे पहला सवाल है कि डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन की तदरीसी सरगर्मियों पर जुमले, 5 जुमले लिखिए। तो अफसाना निगार की हैसियत से डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन जज़वक्ती अदीब थे, वरना बुनियादी तौर पर वह माहिर नफ्सियात थे और पटना यूनिवर्सिटी में इल्म नफ्सियात के प्रोफेसर थे और नफ्सियात के उस्ताद की हैसियत से मुल्क गैर सतह पर उनकी शख्सियत मुसल्लम थी। इस सिलसिले में 1948 में पटना यूनिवर्सिटी के शोबा नफ्सियात में लेक्चरर की हैसियत से बहाल हुई और उन्नीस सौ तिरासी में सदर शोबा नफ्सियात हुए और उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में मुलाजमत से रिटायर हुए। तो ये हो गया आप लोगों का आंसर। आगे बढ़ते हैं, डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन की तसनीफ़ात का जिक्र कीजिए, उनके क्रिएशन का। तो डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन ने नफ्सियात की प्रोफेसर की हैसियत से कितने साल की उम्र में, तो ये लिखा है 26 साल की उम्र में तवील मुद्दत तक पटना यूनिवर्सिटी में तदरीसी खिदमात अंजाम दिए और इसी तवील तदरीसी मुद्दत में उन्होंने नफ्सियात के मौजू पर कई तजर्बात भी किए और कई किताबें भी लिखी। नफ्सियात के मौजू पर उनकी एक किताब नफ्सियाती जाविये है जो नफ्सियाती मज़ामीन का मजमुआ है। अनोखी मुस्कुराहट डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन का अफसानों का मशहूर मजमुआ है और ज़ख्म के फूल के उन्वान से उनका एक शेरी मजमुआ है जो नहायत अहम है। इसके अलावा भी नफ्सियात के मौजू पर उनकी कई किताबें इशाअत पज़ीर हो चुकी हैं। लंबा चौड़ा आप लोग को आंसर लिख देना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, महमूद के किरदार पर 5 जुमले लिखिए। महमूद डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन के ज़ेर निसाब अफसाना Farar का मरकज़ी किरदार है। तालिब इल्मी के ज़माने में ही उसके वालिदीन इस दुनिया से रुखसत हो गए, चुनांचा बदकिस्मती से महमूद को उसके मुफलिस मामू के घर पहुंचा दिया जाता है, जहां से उसकी ज़िंदगी की हकीकी परेशानियां शुरू होती हैं। नामुआफ़िक हालात से उसने सबक सीखा, चुनांचा ठोकर लगने से वह तजर्बाकार होता चला गया। ये जो है ना अपने मामू के घर गया तो वहाँ पर उसकी ज़िंदगी की हकीकी परेशानियाँ शुरू हुई और वहाँ पर ठोकर लगने की वजह से बहुत सारी चीज़ों को सीखा और वो एक तजर्बाकार होता चला गया, उससे तजर्बा मिलता चला गया। और जब तजुर्बा मिलते चले जाता है तो इंसान जो है ना चीज़ों को समझने लगता है, सीखने लगता है और इस तरह धीरे धीरे जो है ना वो एक डिप्टी कलेक्टर बन जाता है महमूद। ठीक है, लंबा चौड़ा आप लोग को आंसर लिख देना है, नहीं ये तो शॉर्ट टाइप है ना, तो ज़्यादा लंबा नहीं लिखेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ से स्टार्ट हो रहा है तवील सवालात, इसमें आप लोगों को लंबा आंसर लिखना रहता है। सबसे पहला सवाल है कि डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन की अफसाना निगारी पर एक मजमून लिखिए। डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन की अफसाना निगारी मतलब उनके वो किस तरह का अफसाना लिखते हैं, ठीक है ना, उनकी अफसाना निगारी पर एक निबंध लिखना है आप लोगों को। एक मिनट, हाँ देखिए जवाब में लिखा हुआ है कि सुहैल अज़ीमाबादी के बाद बिहार के जिन फनकारों ने अफसान अफसाना निगारी में अहम खद अहम खिदमात अंजाम दी है उनमें डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन की शख्सियत नहायत अहम है। यह हकीकत है कि डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन जज़वक्ती अफसाना निगार थे। बुनियादी तौर पर वो नफ्सियात के प्रोफेसर थे और नफ्सियात ही उनका ख़ास मौजू था, लेकिन उस मसरू लेकिन इस मसरूफियत के बावजूद वह इन अफसाना निगारी की तरफ भी तवज्जो देते थे और कई मशहूर अफसाना लिखे। चुनांचे उनके अफसानों का एक मजमुआ अनोखी मुस्कुराहट उर्दू अफसाने की दुनिया में बहुत ही मशहूर हुए मशहूर हुई, बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा फेमस हुई अनोखी मुस्कुराहट नाम का कहानी का किताब। इस अफसानवी मजमुआ में अनोखी मुस्कुराहट के उन्वान से एक अफसाना भी है। इसकी अहमियत को देखते हुए मजमुआ का नाम अनोखी मुस्कुराहट रखा गया। अनोखी मुस्कुराहट एक खालिस नफ्सियाती नौईयत का अफसाना है। यह एक कोरकन, एक मिनट, कोरकन लड़, अच्छा, गोरकन की लड़की, गोरकन की लड़की की कहानी है जिसकी बेटी रजनी इस कहानी का मरकज़ी किरदार है। ये अनोखी मुस्कुराहट नाम का जो आप बोल सकते हैं कहानी है, इसमें रजनी की बेटी जो है ना, रजनी रजनी जो है ना मेन कैरेक्टर है जिस पर ये कहानी लिखा गया है, अनोखी मुस्कुराहट। रजनी, अनोखी मुस्कुराहट का मेन कैरेक्टर कौन है? रजनी, याद रखिएगा, मरकज़ी किरदार। रजनी मुर्दों का बाप गोरकन कब्र खोद कर अपने बच्चों की परवरिश करता है और करता है, चुनांचा बचपन से अजनबी मर्दों को देखकर, यहाँ पर मीम पर पेश डाल दिया गया है, मर्दों यहाँ पर रहेगा, मर्दों का बाप, ठीक है ना। तो मर्दों को देखकर पेशे पैसे की उम्मीद में, अच्छा पैसे की उम्मीद में मुस्कुराने की आदी हो जाती है। देखिए मैं आप लोग को एकदम अच्छे से कहानी बताती हूँ। यहाँ पर थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा लिख दिया गया है और उसके साथ साथ ज़बर ज़ेर का भी इसमें थोड़ा सा गलती किया गया है लिखने में। देखिए अनोखी मुस्कुराहट, इस कहानी में जो मेन कैरेक्टर है जिस पर ये कहानी लिखी गई है वो है रजनी। रजनी नाम की जो लड़की रहती है ना, इसका शुरुआत से बचपन से ही आदत रहता है कि गैर मर्दों को देखकर ये हंसती है। किस उम्मीद में? पैसे की उम्मीद में। मुस्कुराने का इसका आदत हो गया रहता है। अब जो भी इंसान मरता है ना, तो मरने पर भी ये मुस्कुराती है। इसको पता नहीं रहता है कि मरने पर मतलब दुख प्रकट किया जाता है, गम दिखाया जाता है, लेकिन किसी के मरने के बावजूद भी इसके चेहरे पर मुस्कुराहट रहता है, ठीक है। और यहाँ तक कि ये इस तरह आदी हो चुकी रहती है रजनी, मुस्कुराहट की इस तरह आदी हो चुकी रहती है ना, इसको इस तरह आदत लग गया रहता है कि बाप के मौत पर भी वह मुस्कुरा उठती है। और शादी के बाद जब रजनी ससुराल गई तो वहाँ भी रजनी की यही कैफियत थी, किसी किसी की भी मौत होती थी तो मुस्कुराती रहती, हंसती रहती थी। मोहल्ला के लोग रजनी की इस अजूबा हरकत पर तरह तरह के कयास आराइयाँ करने लगे। किसी ने डायन कहा तो किसी ने भूत जिन्नात का साया कहा। अफसाना अनोखी मुस्कुराहट में डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन ने फ़नी चाबुक दुस्ती के साथ इस नफ्सियाती नफ्सियाती गुत्थी को सुलझाने का कामयाब कोशिश की है। अगर इस नुक्ते नज़र से देखा जाए तो डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन को एक कामयाब नफ्सियाती अफसाना निगार कहा जा सकता है, ठीक है ना। तो ये जो डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन है वो इसी तरह का अफसाना लिखते हैं, नफ्सियात यानी कि साइकोलॉजी पर बेस्ड ये कहाना लिख कहानी लिखते हैं। और अनोखी मुस्कुराहट जो है ना, ये भी साइकोलॉजी पर ही बेस्ट एक कहानी है। और इस तरह हम लोग कह सकते हैं कि जो डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन हैं वो एक कामयाब नफ्सियाती अफसाना निगार है, यानी कि साइकोलॉजी पर बेस्ट कहानी लिखने वाले एक कहानीकार हैं, ठीक है। अब देखिए दूसरा सवाल कि अफसाना Farar का मरकज़ी ख्याल बयान कीजिए। डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन का अफसाना Farar जो शामिल निसाब है एक नफ्सियाती नौईद का अफसाना है। महमूद का नाम एक तालीमी याफ्ता नौजवान अफसाने का मरकज़ी किरदार है। महमूद नाम का एक महमूद नाम का एक तालीम याफ्ता नौजवान अफसाने का मरकज़ी किरदार है, यानी कि Farar नाम का जो अफसाना है इसका मरकज़ी किरदार कौन है? महमूद। इस अफसाने में दरअसल डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन ने इसी किरदार का नफ्सियाती तजर्बा किया है। महमूद हसूल तालीम के लिए दर दर की खाक छानता है। उसके वालिदैन का बचपन में ही इंतकाल हो जाता है। नामुआफ़िक हालात में वह किसी तरह अपनी तालीमी को तालीम को जारी रखता है और यूनिवर्सिटी के हॉस्टल में रहता है। वहाँ हॉस्टल में एक मिसाली ज़िंदगी गुजारता है, लेकिन बशरी तकाज़ों से मजबूर होकर साथियों और वरगलाने पर वह सैर व तफरीह और रुमानियत की तरफ भी माइल होता है। लेकिन लेकिन बचपन में माँ की सख्त मिजाजी और बाप के साथ बदसलूकी की वजह से लाशऊरी तौर पर वह एक नफ्सियाती उलझन का शिकार हो जाता है और औरत ज़ात से ही मुनफ़िर हो जाता है। इसी नफ्सियाती कश्मकश में महमूद की तालीम मुकम्मल हो जाती है। तालीम से फ़रागत के बाद वह मुकाबला जाती इम्तिहान में शामिल होता है और कामयाब होकर डिप्टी कलेक्टर बन जाता है। अब शादी के लिए बड़े बड़े घरानों से रिश्ते आने लगते हैं। उसी दौरान महमूद जब अपने घर में आता है तो अपने घर का सन्नाटा खौफनाक लगता है उसको और उसकी ज़िंदगी एक बेरूह जिस्म की तरह नज़र आती है। यहाँ तक कि सन्नाटे में दीवार घड़ी की जो टक टक की आवाज़ है उसके दबाव पर हथौड़े की तरह लगती है और दीवार घड़ी का पेंडुलम में उसे अपनी ज़ात का अक्स नज़र आता है। इसी तरह इसी तरह एक ही एक मिनट यहाँ पर इसी तरह ही तरीका और एक ही रंग पर हरकत करती हुई उसकी ज़िंदगी मशीनों की तरह गुजरती रहेगी। चुनांचा शादी के लिए आने वाले रिश्तों में से एक के यहाँ महमूद रिश्ता तय कर लेता है और निकाह भी हो गया, लेकिन रुखसती को लड़की के मैट्रिक पास करने पर मुकर्रर कर रखा गया। फिर ज़बीदा के मैट्रिक का नतीजा भी आ गया जिससे उसका निकाह हुआ था, वह शानदार नंबरों से कामयाब हुई। अब महमूद शादी महमूद जो है ना शादी के तसव्वुर सरशार रहने लगा। धूमधाम से शादी हो गई, लेकिन महमूद उस वक्त हैरत ज़दा रह गया जब वह शादी के लिए पहली रात ससुराल के जनान खाने में गया तो अंदर की घुटन भर घुटन भरे माहौल से अपने बचपन का माहौल की याद आ गई, जहां औरत गंवारपन के गंवारपन के अंदाज़ में मर्दों को दबा कर रखती हैं और उसे तरह तरह की जलील तरह तरह से जलील करती हैं। इस नफ्सियाती उलझन ने महमूद को अज़दवाजी फ़राइज़ से भी खौफज़दा कर दिया। इस तरह महमूद की शख्सियत नामुकम्मल होकर रह जा रह गई।
तो ये था चैप्टर नंबर थ्री का टोटल सोल्यूशन। Farar नाम के चैप्टर का सारा ऑब्जेक्टिव और सारा Subjective आज के इस वीडियो में कंप्लीट हो गया। I hope लगभग क्वेश्चन का आंसर आप लोग को पता होगा, क्योंकि सारे क्वेश्चन तो चैप्टर से उठाए गए हैं और चैप्टर में आप लोग को ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ। तो कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट में पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई समझ में आया तो अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया ना तो फटाफट लाइक कर दें और उसके साथ साथ कमेंट में लिख कर बताएं कि हाँ समझ में आ गया है, चीज़ें समझ में आ गई है, ठीक है। वीडियो को अभी तक शेयर नहीं किए हैं, वीडियो को लाइक नहीं किए तो फटाफट शेयर करें और लाइक करें। और चैनल पर अगर आप लोग नए आए हुए हैं, मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए आज की इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।